हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। बहुत लोगों का डिमांड ये आ रहा था कि एक ऐसा वीडियो बनाइए जिसमें BAMS Student के बैग में क्या-क्या होता है, मतलब what's inside BAMS students bag. तो आइए चलिए एक एक करके देखते हैं। तो इस बैग को हम खोल लेते हैं। तो मेरे बैग में क्या-क्या है उसी से पता चल जाएगा कि BAMS स्टूडेंट्स के बैग में क्या-क्या होना चाहिए। तो मैं एक फाइनल ईयर का स्टूडेंट हूँ। फाइनल ईयर का मतलब है फोर्थ ईयर, इसके बाद होगा हमारा इंटर्नशिप। तो जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के बैग में क्या-क्या हो सकता है, आइए हम देखते हैं। तो सबसे पहला है स्टेथोस्कोप। तो आप ये देख सकते हो स्टेथोस्कोप हर BAMS Student के बैग में होना चाहिए, फर्स्ट ईयर से लेके फोर्थ ईयर तक, क्योंकि फर्स्ट ईयर में स्टेथोस्कोप का यूज होना शुरू हो जाता है। तो प्रेशर नापने के लिए स्टेथोस्कोप का बहुत ज्यादा ही जरूरत पड़ता है, जिसकी वजह से फर्स्ट ईयर वाले को सबको खरीदना पड़ता है। चलिए आइए स्टेथोस्कोप को अलग रखते हैं। अब जो नेक्स्ट है वो है ये, आ, इसके अंदर है स्फिग्मोमैनोमीटर। अब चलिए मैं इसको खोलकर दिखाता हूँ स्फिग्मोमैनोमीटर क्या होता है। देखिए ये होता है स्फिग्मोमैनोमीटर, जिसको आम बोलचाल के भाषा में बीपी मशीन कहते हैं। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट लोगों को ये और ये दोनों खरीदना होता है ताकि पेशेंट का ब्लड प्रेशर नापा जा सके। तो ये दोनों को मैं यहाँ रख देता हूँ। अब बात करते हैं नेक्स्ट और क्या-क्या हो सकता है BAMS Student के बैग में। आइए अब मेरे बैग में और क्या-क्या है वो देख लेते हैं। तो अब ये है रिफ्लेक्स हैमर। आप ये देख सकते हो, ये है रिफ्लेक्स हैमर। इस रिफ्लेक्स हैमर का हम लोग रिफ्लेक्स चेक करने में यूज किया जाता है। फॉर एग्जांपल इससे हम लोग करते हैं नी रिफ्लेक्स, और अगर इसको हम खोलें कुछ इस तरीके से, आओ, तो इससे हम चेक कर सकते हैं प्लांटर रिफ्लेक्स। और भी बॉडी में बहुत सारी रिफ्लेक्सेस होती है, उन सबको चेक कर सकते हैं इस इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से। और मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, हैमर को पीछे से अगर खोलें तो कुछ इस तरीके से खुलेगा, और यहाँ पे ये जो ब्रश आपको दिख रहा है इससे भी हम लोग रिफ्लेक्स चेक कर सकते हैं। चलिए मैं इसको अभी लगा देता हूँ। अब और एक बात, <laughs> इससे मैं सेल्फ डिफेंस भी कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से। वैसे आजकल के ज़माने में फेसबुक लाइव सेल्फ डिफेंस का सबसे बड़ा हथियार होता है। नेक्स्ट है ये, ये है मेजरिंग टेप। गायनोकोलॉजी डिपार्टमेंट में मेजरिंग टेप का तो यूज़ होता ही है, और भी बहुत सारी जगह पे मेजरिंग टेप का यूज़ होता है। तो <clears throat> इस मेजरिंग टेप को मैं हमेशा साथ में रखता हूँ, मतलब बहुत कुछ हो जाता है मेज़र करने के लिए, और ये खास करके हर BAMS Student के बैग में होना चाहिए। और अगर नहीं भी है, अगर आप स्टूडेंट है तो ये, ये एटलीस्ट होना ही चाहिए। ये हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए रखते हैं इधर। तो हमारे पास है ये बॉक्स, इस बॉक्स में है, इस बॉक्स में है कुछ एलोपैथी मेडिसिन्स। आइए हम देखते हैं कौन-कौन सी मेडिसिन है हमारे पास।
तो पहला मेडिसिन है सेफ्लोस्पोरिन ग्रुप का सिफिक्सिम, और यह है सिफिक्सिम 200। दूसरा है <clears throat> क्विनोलोन्स ग्रुप का ओफ्लोक्सासिन, और वैसे ये O2 tablet है तो ओफ्लोक्सासिन प्लस ऑर्निडाजोल। ये हो गया इलेक्ट्रल पाउडर जो कि आधा ही यूज़ हुआ है और आधा बाकी है। हाँ, हमारे पास है पीपीआई, तो पीपीआई भी हम इमरजेंसी कंडीशन में यूज़ करते हैं। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें हैं मैक्रोलिड्स ग्रुप का एंटीबायोटिक्स जैसे एजिथ्रोमाइसिन, तो ये सब जो है यूज़। बहुत सारे लोग ये पूछेंगे कि हम लोग ये यूज़ क्यों करते हैं, तो सबसे पहली बात ये है कि हम लोगों के सिलेबस में है तो हम लोग जो है यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि हमारे पास इसका ज्ञान है पूरी तरीके से, तो हम लोग जो है यूज़ करते हैं अपने ऊपर भी और अपने फैमिली के ऊपर भी। और वैसे भी हम लोग ये सेकेंडरी रूप से इस्तेमाल करते हैं एलोपैथी दवाई। जो उंगली उठाते हैं कि हाँ तुम लोग आयुर्वेदिक स्टूडेंट हो तो आयुर्वेदिक दवा इस्तेमाल करो, हाँ जी हाँ जी हाँ, हमारे पास आयुर्वेदिक दवा भी है, मैं आपको दिखाऊंगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या निकलता है मेरे बैग से। तो ये है, और ये है डॉक्टर मॉर्फिन का पल्स ऑक्सीमीटर, आप यहाँ पे देख सकते हो पल्स ऑक्सीमीटर। चलिए अब हम इसको खोल के आप आपको दिखाते हैं। हम लोगों का जब क्लिनिकल क्लास होता है तो उस समय में पेशेंट का वाइटल्स लेने में बहुत मदद होता है, जिससे हम लोग पल्स और ऑक्सीजन सेचुरेशन नाप सकते हैं। ये पल्स मीटर ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है, सिंपल इसको ऐसे खोलना है और इसके अंदर जो है बैटरी लगा देना है। तो हम जो है यहाँ पे एक बैटरी लगा रहे हैं और ढक्कन बंद करके यहाँ देखिए, और फिर हम यहाँ पे उंगली डालकर यहाँ पे पल्स चेक कर सकते हैं। तो मेरा ऑक्सीजन सेचुरेशन है 99 और 90 है पल्स रेट। फिलहाल लॉकडाउन चल रहा है तो क्लास जो है सब ऑनलाइन हो गया है, जिसके वजह से मैं बैटरी खोलकर रख देता हूँ। जब नेक्स्ट क्लिनिकल क्लास होगा तब हम इसमें बैटरी लगा के रखेंगे। फिलहाल के लिए ये गया अंदर। चलिए इसे भी रख देते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट हमारे पास क्या है? नेक्स्ट BAMS स्टूडेंट्स के बैग के अंदर और क्या हो सकता है? हो सकता है ये चाकू। यस, ये चाकू आप देख रहे हो, ये चाकू सेल्फ डिफेंस के साथ साथ और भी बहुत जगह चीज़ काम आती है। जैसे अर्जुना का बार्क काटना अगर हो गया, मतलब छाल छाल अर्जुन का अगर मान लो छाल, या फिर कभी किसी का टहनी काटना हो प्लांट्स का, तो ये बहुत काम करता है। तो यष्टि मधु को काटने में भी काम आता है ये। तो <clears throat> generally ये बहुत ज़्यादा काम आता है, तो ये मैं हमेशा रखता हूँ अपने पास। तो अब नेक्स्ट BAMS स्टूडेंट के बैग में और क्या क्या हो सकता है, आइए देखते हैं। तो BAMS स्टूडेंट के बैग में होता है ये आंवला चूर्ण। तो आंवला चूर्ण मैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए रखा हूँ क्योंकि ये एक रसायन का काम करता है। तो चरक के बुक में रसायन द्रव्य के बारे में बहुत अच्छे से बताया गया है। तो मैं आपको बता दूं, आंवला चूर्ण मैं हर रोज खाता हूं क्योंकि ये रसायन की तरह हमारे बॉडी में काम करता है और रसायन द्रव्य हमें रोज खाना चाहिए, ये चरक ने भी कहा है और मैं इसका प्रयोग करता हूँ। वैसे रसायन द्रव्य बहुत सारा है, लेकिन उसमें से सिर्फ मैं ये आंवला ही चूर्ण खाता हूँ। रसायन द्रव्य का काम ये होता है कि आपको ये जल्दी बूढ़ा होने नहीं देता और भी बहुत सारे जो नरिशमेंट्स होते हैं हमारे बॉडी में वो फुलफिल करता है। और एक हमारे पास है वो ये है ये गिलोय, गिलोय भी एक रसायन ही है, लेकिन इसे मैं <clears throat> फ़िलहाल अभी यूज़ कर रहा हूँ इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए, जिसको मैं हर रोज़ खाता हूँ। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या निकलता है मेरे बैग। तो उसके लिए हमें ये वाला चैन खोलना होगा। खैर, तो इसमें है मेरा आईपैड। तो ये है मेरे पास आईपैड, इसमें मैं अपना नोट्स बनाता हूँ, वेब सीरीज़ देखता हूँ नेटफ्लिक्स पे, और मैं वीडियो एडिटिंग भी करता हूँ। तो ये तीनों काम हो जाता है। पहले मेरे पास लैपटॉप था लेनोवो का, वो बहुत पुराना हो गया, पाँच साल पुराना। तो देखिए ये है पुराना लैपटॉप मेरा, जिसमें अब वीडियो एडिटिंग हो नहीं पाता, बैटरी बहुत जल्दी चला जाता है। और बहुत सारी ऐसी बुक्स है जिसको मैं स्कैन करके इसमें मैं पढ़ सकता हूँ और मुझे कॉपी खरीदने का ज़रूरत नहीं पड़ता। खास करके मुझे कॉपी खरीदने का ज़रूरत पड़ा ही नहीं, मैं सिर्फ एक ही कॉपी खरीदा हूँ अब तक। जब से ये आईपैड आया है, बैग भारी होने का झंझट खत्म। फिलहाल बस यही है हमारे पास। और आपको लगता क्या क्या है कि BAMS स्टूडेंट के बैग में और क्या क्या होना चाहिए, वो आप कमेंट में लिखकर बोल सकते हो। फिलहाल के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और देखते रहिए the Ayurveda vlog.